तो हाई वरिवन आज की इस वीडियो में जियो F320B जैसे कि आप देख पारें यह मोडल है और इसमें हैंगल लोगो है अब देखें हैंगल लोगो जब भी जियो को फोन में आता है इस टैप के फोन में तो आपको कुछ बात को ध्यान में रखना होता है हमने इसका सबसे पह तो आप एक बार हाट रिसेट करके देख सकते हो लेकिन मैंने इसका हाट रिसेट किया बटन के तुरू फिर भी यह जो है ना प्रोब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो इसका माइक चेंज करने के बाद इसका प्रोब्लम होगा यह नहीं होगा वो तो मुझे सौप पर जाना इस वीडियो में हम आपको गाइड करेंगे और साथ में एक और जानकार आपको देदेगा जब भी आप जियो को फॉन को फॉल चार्ज होना चाहिए तो यह सब बाते हैं जो आपको ध्यान में रखना होता है तो इसका हम फ्लैसिंग करते हैं देखिए फ्लैसिंग तो अगर आप ध्यान से वीडियो नहीं देखो गए तो पोट नहीं बन पाएगा इस बात को ध्यान में रखना है तो हम यहाँ पर क्रोम ब्राजर ओपन करते हैं और यहां पर आपको एक वेपसाइट करना है ठीक है कौन सा वेपसाइट करना है एमटी हम आपको बता दें यहां देख सकते एमटी रूम डॉट ब्लॉगसपोट. कॉम ठीक है यह वेपसाइट आपको टाइप करना इसके बाद इंटर कर लोगे है इंटर करने के बाद यह वेपसाइट जो है ओपन हो जाएगा ठीक है थोड़ा टाइम लेगा यह ओपन ह कर देते हैं यहाँ पर एफ हरबी ठीक है F form और इंटेर दो गए हमने टाइब किया हैं यह कैंट जाले हैं फ्लेफ कर songs करते इस वाले पर क्लिक करते एड आगे है फिर SECRET कट ते इस पर कलिक करते हैं ठीक है अब इस पर कलिक करने के बाद आपको ऐसे आपको कुछ फाइल डाउंडोड करना है कैसे करना वह बताता हो इसका डाउनोडर करना ठीक है और एक और एपलिकेशन आपको नीड होगा ठीक है आप यहां पर आना डिरेक्ट टाइप करना क्वालकम यूस्बी ड्राइबर लेटेस्ट वर्जन का जोगा उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना ठीक है अभी आप देख सकते हो इसमें हैंग ओल लोगो है यहां पर देख सकते हो इसको मसाय रखते है अब यह बाद जो है क्यों फ्लेश टूल जो है इस पर क्लिक करना ठीक है इस पर क्लिक करना एक वरावर क्लिक करते हैं और इसको कट कर देते हैं ठीक है और यहां से इसको डाउनलोड कर लेना ठीक है यह दोनों फाइल को डाउनलोड कर लोगे ठीक है डाउनलोड करने के बाद बैस करना है करने के बाद आपको क्या करना है चलिए हम इसको भी स्ट्रेक कर लेता है ठीक है यहां से और स्ट्रेक करने के बाद देखिए बहुत ज़रूरी है यहां पर आपको ध्यान से सुनना है कैसे क्या करना स्ट्रेक करने के बाद तो यहां पर देखिए हमने इसको स्ट्रेक इसके बाद एक थावेक ऑने बाद यहां पर राइट करके करें और यहां करने के ना रम आप यहां से प्लक बाइवा और को ार। atom करने के बाद यहां से काव्प यहाँ पर यहां पर पहले से पेस्ट करके रखा हुआ है यहाँ पर राइट किलिक करना क्या करने आपको यह जो फाइल डाउल्लोड करके स्टेक किया हो q-flash tool 9.1.7 वर्जन का इसको open करने के बाद इसको open करना और open करने के बाद यहाँ पर टूल में आ जाना टूल सेक्शन में और यहां पर जो है ने देखो application लिखा है इसके सामने जो है न क्यूँ फ्लेश टूल जो है इस पर क्लिक करना right click और run as administrator इस पर क्लिक करना और yes कर देना ठीक है yes करोगे तो यहां पर यह वाला यहां पर यहां पर अब निबत kरना है तो अभी मुझे इसको करते हैं कैसे इस बात को ध्यान में रखना है ठीक है करने के लिए यहां पर हम क्या करते हैं पहले अपने system में आता के बलगाने के बाद आपको क्या करना अब इसके बसे बैटरी लगाना है और यहां पर रभाटन यह वह ब्रेस करना है यह प्रेस करके करने के बाद यहां पर इसको यहां से इस तरीके से लगाना है जैसे लगाऊ गए यहां पर जो है न पॉर्ट बन जाएगा देखो यहां पर पॉर्ट बन गया उपर में देख सकते हो क्वालकम का फ्रॉब ने के बाद यहां पर डाउनलोड कॉंटेंट है इस पर किलिक कर दो गए तो यह फाइल जो है अब इसमें कोई भी एरर आता है आपके साथ कोई भी पर्सानी क्रिएट होता है तो मुझे आप इंस्टाइगा पर मैसेज करो कुमेंट सेक्षन में मैसेज करो जो भी create होता है तो मैं उस पे आपको प्रशनल्ली reply देकर के बता दूंगा कि इस section में आपको कैसे काम करना है जो problem आता है उस problem पे आपको क्या work करना है ठीक है अगर आपका charger pin सही नहीं होगा उसका जो भी line है नवो वो सही नहीं होगा तो यहां पे आपका port नहीं बनेगा ठीक है पोर्ट बनने के लिए आपका चार्जर का पीन जो है जैक को सही तरीके से लगा होना चाहिए ठीक है और सभी पीन पे आपको रीडिंग आना चाहिए जिसमें एक पीन फोल्स होता है बाद बाद की पहला ग्राउंड दूसरा एक और होता है जो भी लाइन होता है तो उसी अपर हैं तो फड़ा अब यहां पर नोल इसको निकालके थे सकते हैं अब डोस्तों ऐसके प्याण देना से यहां से तब तो ठीक है आपका सोफ्टर से ही था अगकией अगर हैं लो невुक्स नहीं होता तब आपको hardware में काम करना होगा, आपको सबसे पहले mic को remove करके check करना होगा, कि hang on लोगो हटता है या नहीं हटता है, अगर mic निकालने के बाद सही हो जाता है, तो आपको दूसरा mic लगाना है, इसके बाद आपको, अगर उसके बाद भी सही नहीं होता है, तो मैंने इस पर dedicated video बना कर रखा हुआ है, कि आप hardware से किस तरीकी से इसको solve करोगे, जो कि मैंने वीडियो बना कर रखा हुआ है, आप उस वीडियो को देख करके sort out कर सकते हैं, अगर उस वीडियो का link हम इस वीडियो के description में नहीं डाल पाते हैं, तो आप comment करना मैं डाल दूँगा, ठीक है, और उस वीडियो को देख करके आप 100% अपने problem को solve कर पाऊगे, तो basically इसमें जो इना I think नहीं हो रहा है, हमने इसको एक बार फिर पहले भी flash किया था, नहीं हुआ था, तो इसमें जो इना